तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। जैसा कि आज आप लोगों का एग्जाम है साइंस का, लेकिन एग्जाम से पहले आज ये मैं वीडियो अपलोड की हूँ जिसमें आप लोगों को मैं कुछ इंपॉर्टेंट रासायनिक यौगिकों के नाम बताने वाली हूँ और उसका सूत्र बताने वाली हूँ, जो कि आप लोगों के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट चांस है कि पूछा जाता है। इसमें तो कोई शक ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट यौगिक और उसके सूत्र का नाम पूछा जाता है। और इसीलिए मैं इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को कुछ यौगिकों जो कि इंपॉर्टेंट है और उसके सूत्रों का नाम बताने वाली हूँ। ध्यान में रखिएगा, इससे एक इस एक वीडियो से आप लोगों का चार से पाँच नंबर क्लियर हो जाने वाला है, क्योंकि रासायनिक यौगिक और उसका सूत्र ये तो पक्का है कि आप लोग के एग्जाम में पूछेगा, तो इंपॉर्टेंट समझते हुए सभी चलिए रासायनिक यौगिक और उनके सूत्रों का मैं दिखा दे रही हूँ। देखिए सबसे पहला है संतरा व नींबू के रस में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन मस्ट वीवीआई है, ये आप लोग के ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, ये हंड्रेड परसेंट है। संतरा व नींबू के रस में क्या कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। और सिट्रिक अम्ल का रासायनिक सूत्र याद रखिएगा सी सिक्स एच एट और ओ सेवन, ये है सिट्रिक अम्ल का रासायनिक सूत्र। आगे बढ़ते हैं, दूसरा है मैलिक अम्ल। मैलिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, C four H six O five. Tartaric अम्ल, टार्टिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, टार्टरिक अम्ल, इसका C four H six O six, ये है टार्टरिक अम्ल। आगे बढ़ते हैं एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल का रासायनिक सूत्र होता है C H three C double O H. Question पूछता है कि एसिटिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होगा, ऑप्शन में दिया रहेगा C H three C double O H, उसको टिक कर देना है। ये आप लोगों के एग्जाम में इनमें से कोई ना कोई तीन चार पूछेगा, तो इसीलिए आप सभी रासायनिक यौगिक और उनके सूत्रों का नाम अभी के अभी याद कर लीजिए और उसके बाद से आप लोग जाइए एग्जाम देने, हंड्रेड परसेंट आप लोग सही लगा कर आएंगे। देखिए अगला अम्ल का नाम है लैक्टिक अम्ल। लैक्टिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, C three H six O three, यह है लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक, लैक्टिक अम्ल का रासायनिक सूत्र। ऑक्जेलिक अम्ल का रासायनिक सूत्र होता है C two H two O four. Hydrochloric अम्ल का एच सी एल, ये तो आप लोग जानते हैं, ये आसानी है। टैनिक अम्ल का रासायनिक सूत्र होता है सी सेवेंटी सिक्स, यानी कि सी छिहत्तर एच बावन और ओ छियालीस, ये है आप लोगों का टैनिक अम्ल का रासायनिक सूत्र। एस्कॉर्बिक अम्ल C six H eight O six, ये है एस्कॉर्बिक अम्ल का रासायनिक सूत्र। आगे बढ़ते हैं फॉर्मिक अम्ल। फॉर्मिक अम्ल को मेथेनोइक अम्ल भी बोला जाता है। तो अगर इस तरह से पूछे कि फॉर्मिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है तो भी सी एच टू ओ टू होगा, और अगर पूछे कि मेथेनोइक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है तो सी एच टू ओ टू यही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं चूना जल का। चूना जल का पूछ देता है, ये इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा भी गया है। सी ए ओ एच टू होता है चूना जल का रासायनिक सूत्र। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये तो आप लोग जानते हैं एन ए ओ एच, इसको कास्टिक सोडा भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला रासायनिक यौगिक का नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट।
इसका दो ठो नाम है, सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और इसी को खाने का सोडा भी बोला जाता है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है कि खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है, या फिर इस तरह से भी पूछ सकता है कि सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या है, या फिर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो तीनों का एक ही सूत्र है N A H C O three. याद रखिएगा, खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र N A H C O three, ये हंड्रेड परसेंट है कि पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, ये वाला तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सोडियम कार्बोनेट यानी कि धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, इसका सूत्र होता है N A two C O three ten H two O, ये याद रखना है, ये हंड्रेड परसेंट पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये भी इंपॉर्टेंट है, C A S O four two H two O, ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र, या फिर इसको इस तरह से भी लिखा जा सकता है C A S O four one by two H two O. तो इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, तूतिया, तूतिया का रासायनिक सूत्र होता है C U S O four five H two O, याद रखना है, ये भी पूछा जा चुका है क्वेश्चन बहुत बार। अगला रासायनिक यौगिक का नाम है शुष्क बुझा हुआ चूना। शुष्क बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ एच टू। आगे बढ़ते हैं, लास्ट है जिप्सम। जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four two H two O. तो ये था कुछ रासायनिक यौगिकों के नाम और उसका सूत्र जो कि मैं आप लोगों को बता दी। इन सारे रासायनिक यौगिकों का नाम और उनका सूत्र याद कर लेना है, बार बार इसको देख लीजिए और सभी सूत्रों को याद कर लीजिए। हो सके तो आप लोग इसको सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, जितने भी एग्जाम देने वाले स्टूडेंट हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और उनका एक भी प्रश्न ना छूटे यौगिकों और रासायनिक सूत्र से रिलेटेड। ठीक है, शेयर कर देना है। वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।